Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal, देखिए आज आपके लिए बहुत ही सुंदर एक socks का डिज़ाइन लेकर आई हूँ, तो आप इसे बनाएं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर धागा जो अपने वो तीन फोल्ड जो है धागे का कर लेना है। और जो ये ऊन है ये मेरी वर्धमान की ऊन है और socks की ऊन है, ठीक है। तो हम अपने स्टिचेज जो है वो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर 51 स्टिचेस लिए हैं। ये जो 51 स्टिचेस है ये हमारे 5 नंबर की socks के लिए और 6 नंबर के socks के लिए, मतलब हमारे 5 और 6 नंबर के पैर में ये बिल्कुल ठीक बैठेगी, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको ये 4 नंबर की बनानी है तो आप ऊपर से तो 51 ही स्टिचेस डालिए, लेकिन जो इसमें मैंने डिज़ाइन बताया हुआ है वो डिज़ाइन आप इसमें एक कम कर दीजिए, ठीक है। तो ये 4 नंबर पर भी ठीक बैठेगी। तो तो आज फ्रेंड्स जो मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स आप वीडियो तो देखते हैं लेकिन उसे लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो देखिए यहाँ तो देखिए इस तरह से मैंने अपने 25 जोड़ जो हैं वो पूरी सिलाई पर डाल दी हैं, ठीक है। तो ये 25 जोड़ मेरे बन के कंप्लीट हो गए। अभी इसे आगे स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स अब जो मेरे बॉर्डर के ऊपर पहली सिलाई आएगी वो उल्टी आएगी। अगर आप लोगों की पहली सिलाई जो है वो सीधी आती है बॉर्डर के ऊपर तो वहीं से आप उल्टा उल्टा बनाना जो है वो स्टार्ट कर लीजिए।
तो देखिए उल्टी सिलाई हमने ऐसे बनानी है, ये देखिए। और जो हमारी पहली सिलाई होती है इसमें इसे हमें बहुत ध्यान से निकालना होता है, नहीं तो अगर इसके घर एक भी उतर गया तो हमें दोबारा से सारे घर इसमें डालने पड़ेंगे, ठीक है। तो आज जो नए हैं हमने इस तरह से उल्टी सिलाई, ये देखिए, ये देखिए ऐसे धागा इसके ऊपर से डाला और इसे ऐसे निकाल दिया, ये देखिए ऐसे। इस तरह से हम इसे इस पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए ये जो सिलाई है मैंने उल्टी उल्टी कंप्लीट कर दी है। इसके बाद हम आ गए अपनी, ये देखिए इस साइड जहाँ हमने बॉर्डर डाला था अपनी सीधी साइड पर। अब पहला घर तो हम यहाँ पर ये देखो एस स्टिच हम ऐसे सीधा उतारते हैं, धागा अपनी तरफ किया और ये सिलाई मैंने उल्टी बनानी है ऐसे। अब देखिए फ्रेंड्स ये जो सिलाई है ये 9 सिलाई आनी चाहिए उल्टी उल्टी, ठीक है। तो देखिए मेरी जो है अब, तो देखिए मेरी अब जो है 9 सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हो गई है, ठीक है। तो देखिए 5 सिलाइयाँ मेरी इस साइड से आएंगी, ये 1 2 3 4 5, और जब हम इसको उल्टी सिलाई से करेंगे तो 4 सिलाई, 1 2 3 4, 4 सिलाई जो है वो उल्टी साइड से आएगी उल्टी उल्टी, ठीक है। तो टोटल ये 9 सिलाइयाँ हो गई। अब देखिए हमने यहाँ पर जो है ये उल्टी उल्टी सिलाई निकाल दी अपनी सीधी तरफ से। अब आते हैं हम इसकी उल्टी तरफ पे।
देखिए यहाँ पे अब हम यहाँ पर इसमें धागा लगाएंगे साथ, ठीक है। जिस भी कलर से आपको बनाना है वो धागा आप इसके साथ जो है यहाँ पर जॉइंट करेंगे। ये देखिए ऐसे, इसको भी आप ऐसे ही बनाएंगे। और ये जो धागे हैं ना फ्रेंड्स आपके, ये आपने साथ ले जाने हैं। ये देखिए ऐसे, ठीक है। इसको ऐसे डाला नीचे, देखिए ये दोनों हमने साथ ही ले जाने हैं अपने। देखिए ऐसे, इससे क्या होता है कि ये जो हमारा धागा है ये छूटेगा नहीं और रेड धागा जो है वो हमें अपने सेंटर में चाहिए। एक बार और इसे मैं इसमें लपेट देती हूँ ऐसे, ये देखिए ऐसे। अब देखिए अब हमने अपना जो रेड धागा ये साथ ले जाना है और इस वाले धागे को आप यहीं पर छोड़ दीजिए। अब ये हमारा धागा जो है वो कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। अभी देखिए ये वाला और ये जो रेड धागा इसको आप अपने साथ ले जाइए ऐसे। ये देखिए एक रेड के ऊपर से बनाइए और एक रेड धागे के, ये देखिए ये ऊपर से, फिर देखिए ऐसे और ये नीचे से। इस तरह से फ्रेंड्स मुझे, मैंने यहाँ पर देखिए आपको बताया था हमने यहाँ पर 51 स्टिचेस डालने हैं, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, 51 स्टिचेस का 24 स्टिचेस जो है वो मेरे एक साइड पर और 24 स्टिचेस मेरे दूसरी साइड पर आएंगे, ठीक है। और जो हमारे 3 स्टिच जो बचते हैं वो हमारे सेंटर में रेड बनेंगे, इस वाले धागे से बनेंगे। तो देखिए काउंट कीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 15 16 17 18 19 20 21 22। ये अभी 22 स्टिचेस हुए हैं हमारे। ये देखिए ये 23 और ये 24, ठीक है। अब इस साइड भी हमारे ये 24 स्टिचेस आने चाहिए। 1 2 3 4 5 6 दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस और ये चौबीस, ठीक है। अब देखिए हमारे 3 स्टिच जो है ये हमारे रेड से अब हम बनाएंगे इनको। इस बनाने से पहले फ्रेंड्स हमने यहाँ पर जो है, यहाँ पर देखिए एक स्टिच बढ़ाना है, ठीक है। ये हमारे 24 स्टिचेस हैं, तो अभी हमें यहाँ पर स्टिच बढ़ाने शुरू करने हैं। ये देखिए यहाँ पर 24 में देखिए आपको कैसे बढ़ाना है, ये उंगली में ऐसे किया और उसके ऊपर से सिलाई के ऊपर से ऐसे डाला। ये देखिए, ये देखिए ये मेरा एक स्टिच यहाँ पर बढ़ गया, ठीक है। अब इसे ऐसे किया और यहाँ पर रेड से मैंने चार स्टिच, तीन स्टिच जो है वो रेड से बनाने हैं। 1 इसको साथ ले जाइए आप, ये देखिए दो, और फिर इसको आगे, और ये तीन, ठीक है। अब फिर इस धागे को ऐसे कीजिए और यहाँ पर दोबारा से ये देखिए ऐसे एक स्टिच बढ़ाइए ऐसे, ठीक है फ्रेंड्स। एक स्टिच आपका यहाँ बढ़ गया और एक स्टिच आपका यहाँ पर बढ़ गया। अब देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर अब हमारे ट्वेंटी फोर स्टिचेस जो हैं वो हमने दोबारा, ये धागा हमने यहीं पर छोड़ देना है। अब ये अपने साथ ले जाने की जरूरत नहीं है, इस रेड धागे को हमने यहीं पर छोड़ना है। और दोबारा से देखिए ये हमने सारे उल्टे बनाने हैं अपने ट्वेंटी फोर स्टिचेस, ये देखिए इस तरह से ऐसे, ठीक है। अब आते हैं हम इसकी राइट साइड पे। ये देखिए इसकी राइट साइड, यहाँ पर भी हमने जो स्टिच हैं सारे, पहला सीधा और बाकी सारे जो हमारे स्टिच हैं ये हमने उल्टे बनाने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये स्टिच जो हमने यहाँ तक अपने सारे उल्टे बनाने हैं। तो देखिए अब मैं यहाँ पर पहुँच गई हूँ, ये भी उल्टा, और ये जो हमने एक स्टिच बढ़ाया था ये भी हमने उल्टा ऐसे बनाना है, ठीक है। अब ये धागा हमने ये पीछे करना है ऐसे, और जो हमारा ये लाल वाला धागा है इसे हमने आगे करना है ऐसे। अब ये पहला जो स्टिच है ये हमने उल्टा बनाना है, धागा पीछे किया, और ये जो बीच का स्टिच है ये हमने सीधा बनाना है ऐसे, ये देखिए ऐसे। फिर अपना ये धागा आगे किया और ये वाला उल्टा, ठीक है। फिर धागा पीछे करना है, एक उल्टा एक सीधा और एक फिर दोबारा से उल्टा। अब देखिए ये जो पीछे वाला धागा है ये देखिए, इसको अब हमने ऐसे इसमें ऐसे थोड़ा सा लपेट लेना ताकि हमारे यहाँ पर जो है एक जाली ना पड़े, ठीक है। अब ये जो हमारे सारे स्टिच हैं ये सारे स्टिच हमारे अब उल्टे बनेंगे, ये देखिए ऐसे। अब मैं इन सबको उल्टे बनाती हूँ, फिर आपको बताती हूँ। तो देखिए ये सिलाई मैंने पूरी उल्टी बना दी है यहाँ तक, ठीक है। अब मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक दोबारा इसे उल्टी बनाऊंगी पूरी। ये मैंने सारे उल्टी बनाई। अब मुझे दोबारा यहाँ पर एक स्टिच बढ़ाना है, ठीक है, ऐसे, ये देखिए ऐसे। अब ये देखिए जो अगला स्टिच है ये भी हमने उल्टा निकालना है, तो इसे ऐसे, ये देखिए ये ऐसे, ठीक है। अब इस धागे को आगे कीजिए और जो ये वाला है धागा, इसे अब दोबारा से हमने यहाँ पर एक स्टिच ऐसे बढ़ाना है, ठीक है। तो हमारे दो स्टिच देखिए, एक स्टिच यहाँ बढ़ गया, एक स्टिच यहाँ बढ़ गया, ये हमारे दो स्टिच हो गए। अब इससे अगला है देखिए ये वाला, ये हमने रेड से ही बनाना है उल्टा। अब इस धागे को देखिए नीचे किया अंगूठे के नीचे, अब ये ये वाला धागा है, इससे फिर दोबारा से हमने यहाँ पर एक स्टिच ऐसे करके बढ़ाना है, ठीक है। अब इसको देखिए ये अगला बुनिए ऐसे, ये धागा फिर नीचे किया, इसे हल्का सा खींचिए और ये देखिए ये दोबारा से बनाया हमने उल्टा ऐसे, ठीक है। फिर इस धागे को नीचे किया, अब ये जो अगला धागा है हमारा ये वाला, यहाँ पर हमने दोबारा एक स्टिच बढ़ाना है, ये देखिए ऐसे। और उसके बाद इसी धागे से, अपने क्रीम धागे से ये सारे स्टिच जो है वो उल्टे बनाने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने दोबारा उल्टे बनाने हैं और फिर जब मेरी उल्टी जो उसके बाद जो मेरी सीधी सिलाई आएगी उसमें भी मैंने यहाँ तक यहाँ तक ये बनाते हुए आना है, ठीक है। तो देखिए मैंने उल्टी उल्टे उल्टे जो है यहाँ तक बना लिए, ठीक है। ये मेरी सीधी सिलाई है और मैं उल्टे उल्टे बनाते यहाँ तक आ गई हूँ। अब मेरा एक ये वाला जो है देखिए ये उल्टा बनेगा ऐसे। अब हमने ये जो धागा है अपना पीछे करना है और ये जो लाल वाला धागा है देखिए ये वाला, ये हमने इधर लाना है ऐसे और इनको क्रॉस करवाना है ऐसे, ताकि हमारी यहाँ पर जो है वो जाली ना पड़े, ठीक है। इस धागे को आगे लाए, ये एक उल्टा, फिर पीछे ले गए और जो ये पीछे वाला धागा है ये वाला, इसे आगे लाए, क्रीम वाला धागा आपका, और फिर इसे बुना यहाँ से ऐसे उल्टा, ठीक है। फिर इस धागे को पीछे ले गए, ये देखिए ऐसे। अब आगे सॉरी अब हमने जो देखिए बीच वाला स्टिच है ये अब हमने सीधा बुनना है, ठीक है। अब इस धागे को नीचे किया और ये जो दूसरा धागा है इसको आगे लाए, ये एक उल्टा, फिर इस धागे को पीछे ले गए और ये जो पिछला लाल वाला धागा है इसे हमने आगे लेके आना है और यहाँ पर फिर उल्टा, ठीक है। फिर देखिए इस धागे को पीछे ले गए और ये जो पीछे वाला धागा है ऐसे, इसको लाना है हमने अपने आगे और ये जो बाकी स्टिच हैं ये सारे हमने उल्टे ही बनाने हैं।
तो देखिए जो बीच का है ये वाला, ये हमारा सीधा आना चाहिए, ठीक है। तो मैं इसे उल्टा बना लेती हूँ और उसके बाद दोबारा उल्टी सिलाई में यहाँ तक इसे बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ तक इसे उल्टा बुनते हुए पहुँच गई हूँ। तो एक ये घर रहा मेरा, इसे भी मैंने उल्टा बना दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो लाल वाला हमारा ये वाला स्टिच है, इससे पहले मैं यहाँ पर अब दोबारा से एक घर जो है वो बढ़ाऊंगी, ये देखिए ऐसे, ठीक है। अब ये अगला घर ये वाला देखिए इसके साथ, ये देखिए धागा ऐसे करना है हमें और ये लाल वाला जो स्टिच है ये बनाना है रेड ही थ्रेड से, ठीक है। ये उल्टा बन गया, फिर इससे ऐसे, और उसके बाद जो अगला हमारा क्रीम से बना है वो ऐसे उल्टा। अब दोबारा देखिए यहाँ पर हमारा एक घर जो है वो आ गया है और ये जो घर है देखिए यहाँ से सीधा है, ये देखिए सीधी साइड से ये सीधा है और उल्टी साइड से अब हमने यहाँ पर एक स्टिच और बढ़ाना है अपने रेड थ्रेड से, देखिए ऐसे एक उल्टा बनाया और उसके बाद दो, ठीक है। इसको फिर दोबारा से देखिए इसके साथ ही हमने इस धागे को भी चलाना है जो हमारा दूसरा धागा है, इस तरह से। अब दोबारा यहाँ पर एक स्टिच बढ़ा दिया, ये देखिए ऐसे, ठीक है। और अब ये वाला अगला उल्टा, अब ये वाला आगे, ये भी दोबारा हमने रेड से ही बनाना है। और अब यहाँ पर दोबारा से एक घर बढ़ाना है ऐसे, ये देखिए ऐसे, और इसको उल्टा, ठीक है। अब ये जो हमारे सारे स्टिच हैं ये दोबारा से हमने उल्टे बनाने हैं। ये ये सिलाई भी मैंने सीधी यहाँ तक बना ली है। अब मेरा जो ये वाला देखिए ये हमने सीधा बनाना है ऐसे, ठीक है। इस वाले धागे को पीछे ले जाना है और जो ये लाल वाला धागा है देखिए ये वाला, इसे थोड़ा टाइट रखना है यहाँ पर, नहीं तो हमारे यहाँ पर जो है वो जाली पड़ जाएगी, ठीक है। ये देखिए ऐसे इसको टाइट किया और इस धागे को आगे लाया, ये वाला उल्टा, फिर पीछे ले गए और ये जो पिछला धागा है ठीक है ये आगे लाया और ये ऐसे, ये देखिए उल्टा, फिर इसे पीछे ले गए और अपने लाल वाला धागा ये आगे लाया, ये वाला घर उल्टा, ठीक है, और ये धागा पीछे किया, इसके साथ वाला सीधा, और उसके बाद देखिए ये वाला धागा हमने जो इसके पिछला घर, पिछला वाला धागा देखिए ये वाला, ये हमने साथ ले जाना है, इस तरह से इसे साथ साथ मोड़ते रहना है, ठीक है। अब इसे दोबारा आगे किया और ये घर उल्टा, अब फिर इसे पीछे किया इसे आगे किया ऐसे। अब दोबारा से देखिए इसे पीछे किया और ये जो रेड वाला धागा है इसे हम आगे लाएंगे ऐसे और ये उल्टा, ठीक है। फिर इसे पीछे ले गए और ये जो दूसरा धागा है ये आगे लाएंगे और ये उल्टा, ये देखिए ऐसे। तो ये मैंने अपनी उल्टी सिलाई भी डिज़ाइन तक जो है वो देखिए आधी सिलाई कंप्लीट कर ली है, ठीक है। अब हम यहाँ से दोबारा डिज़ाइन डालेंगे। ये देखिए यहाँ पर आ गए। अब यहाँ पर हमने एक घर यहाँ पर ऐसे बढ़ा दिया, ठीक है। ये अगला, ये देखिए अब ये धागा देखिए मैं कैसे क्रॉस कर रही हूँ, ये हमने ऐसे क्रॉस करना है, ये उल्टा, फिर देखिए धागा इसे क्रॉस किया, ये देखिए ये उल्टा, फिर धागा आगे किया और पीछे रेड वाला धागा लिया ऐसे, फिर यहाँ क्रॉस किया। अब देखिए यहाँ पर अब हमने एक अपना स्टिच बढ़ाना है, तो इसको ऐसे, ये देखिए ऐसे घुमाया और ये ऐसे डाल दिया, ठीक है। अब इससे अगला हमारा ये सीधा है, तो यहाँ पर अब हमने ये देखिए ये रेड वाला धागा ये ऐसे किया। उसके बाद दोबारा हमने यहाँ घर बढ़ाना है, ये देखिए ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पर ये रेड वाला ऐसे, अब ये दूसरे वाला, अब यहाँ फिर रेड वाला, और अब एक घर हमारा यहाँ पर बढ़ेगा ऐसे, ठीक है। और ये जो सारे घर हमने अब उल्टे बनाने हैं, ये देखिए ऐसे बनेगा ये। और देखिए फ्रेंड्स इसके जो एजेस हैं वो ऐसे बिल्कुल साफ आने चाहिए, ताकि जब हम सिलाई करें तो ये हमारे यहाँ से भी बिल्कुल साफ आए, ठीक है। तो मैंने आपको बहुत बार बताया है कि एजेस जो है हम कैसे अपने सफाई से ला सकते हैं। अब ये देखिए ये सिलाई मैंने सारी उल्टी बनानी है, उसके बाद जो इसकी अगली सिलाई है वो भी मैं यहाँ तक उल्टी बनाते हुए आऊँगी, ठीक है। तो देखिए दोबारा हमने वही डिज़ाइन यहाँ से दोबारा रिपीट करना है, देखिए ऐसे। अभी धागा पीछे किया और पिछला जो है वो रेड धागा आगे लेके आए ऐसे। ये देखिए पहले ये उल्टा बनाया, फिर पीछे, फिर ये उल्टा, फिर धागा पीछे, और पीछे वाला धागा देखिए ऐसे, इसको दबाया और इसको आगे ऐसे, ये फिर उल्टा, फिर धागा पीछे किया, फिर ये आगे लेके आए, फिर ये वाला उल्टा, फिर धागा पीछे किया, और देखिए ये बीच वाला हमने सीधा बनाना है, ये सीधा, उसके बाद फिर ये अगला, देखिए ऐसे। फिर इस धागे को पीछे ले गए और ये जो पीछे वाला है ये ऐसे। और उसके बाद देखिए दोबारा से ये मैं पूरी सिलाई बना लेती हूँ, उसके बाद दोबारा यहाँ पर आ जाती हूँ सीधी सिलाई, उल्टी सिलाई में। तो देखिए फ्रेंड्स, दोबारा मैं यहाँ पहुँच गई हूँ। तो यहाँ पर ये वाला घर हमने उल्टा बुनना है। अब देखिए हमने यहाँ पर क्या करना है, इसको मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा जो ये डिज़ाइन है यहाँ के कंप्लीट हो गया है। आप इसका कैसा ध्यान रखेंगे, देखिए एक, दो, तीन और चार, ये जो चार फंदे हैं आपके यहाँ पे, ये देखिए एक, दो, तीन, चार, ये हमारे यहाँ पर चार जो है उल्टे उल्टे आएंगे। उसके बाद मेरा एक डिज़ाइन यहाँ के कंप्लीट हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ से देखिए मेरा दूसरा डिज़ाइन शुरू हो गया है। तो ये भी मैंने चार बुनने हैं, जैसे मैंने यहाँ पर एक, दो, तीन, चार करके बुने हैं, वैसे ही मेरा ये जो डिज़ाइन है वो चार बार आएगा। ठीक है, तो देखिए अब मैं इस डिज़ाइन को कैसे बंद करती हूँ यहाँ पे। अब ये वाला देखिए, ये भी मुझे अपने क्रीम कलर के धागे से बुन लेना है, अपना रेड वाला धागा। ये हो गया, इस धागे को खींच लीजिए आप। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए, ये ऐसे। ठीक है, अब जो हमने घर बढ़ाना है वो अब हमने यहाँ पर बढ़ाना है। एक घर मेरा ये बढ़ा यहाँ पे, ये देखिए ऐसे। अब जो ये वाला रेड है ये मैंने रेड ही रखना है ऐसे। ठीक है, उसके बाद अगला ये ऐसे। अब देखिए यहाँ पर मेरी ये ये देखिए ये मेरा यहाँ पर सीधा घर आ रहा है। अब मुझे यहाँ पर एक घर और बढ़ाना है रेड वाले धागे से, ये देखिए ऐसे, ये मेरे दो हो गए। अब ये अगला मुझे रेड बनाना है ऐसे। अब जो तीसरा है ये भी मेरा रेड बनेगा और यहाँ पर एक घर बढ़ेगा, ये देखिए ऐसे। ठीक है, अब अगला बनाना है ऐसे, उससे अगला फिर रेड, और यहाँ पर दोबारा से मुझे घर, अपना जो घर है वो बढ़ाना है, ये देखिए ऐसे। और ये वाला भी मुझे क्रीम से बनाना है और इससे अगला भी क्रीम से। ठीक है, तो इस तरह से देखिए मेरी एक जो डब्बी है या डिज़ाइन है ये यहाँ के कंप्लीट हो गया है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ। ये जो डिज़ाइन है मेरा यहाँ के कंप्लीट हो गया है। अब मुझे इसी तरह से अपने सात डब्बी कंप्लीट करनी है और आठवीं डब्बी जो है वो सिलाई पे रखनी है। ठीक है, तो आगे बनाते हैं और फिर मैं आपको ये आगे बताती हूँ।
तो देखिए ये जो डिज़ाइन है मेरा सात बार बन के कंप्लीट हो गया है और आठवां जो डिज़ाइन है वो मेरे सिलाई पर है, ठीक है। तो आप यहाँ से दोबारा काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। ये छः जो डिज़ाइन है जो मैंने छः बार रिपीट किया है ये मेरा पूरा बना है, ठीक है। अभी देखिए सातवां भी मेरा सिलाई पर है और आठवां डिज़ाइन भी मेरा सिलाई पर है। और जो सातवां डिज़ाइन है फ्रेंड इसका हमने एक दो, अभी मैं इसमें दोबारा उल्टा बनाऊंगी तो वो तीन, ये तीन ही हमने यहाँ पर उल्टे लेने हैं और उसके बाद मेरा ये देखिए ये डिज़ाइन जो है वो इस तरह से बनेगा, ठीक है। तो अब मैं देखिए कैसे बनाऊंगी इसे। ये देखिए रेड धागा, इसे ऐसे पीछे से फोल्ड किया, इसे आगे किया, एक इसे पीछे किया और हमारा क्रीम वाला धागा इसे आगे किया, ये उल्टा बुना, ये फिर पीछे किया और अपना रेड वाला धागा आगे किया, इसे उल्टा बुना, उसके बाद फिर धागा पीछे किया और ये बीच वाला जो स्टिच है हमारा सीधा। अब देखिए धागा दोबारा से हमने पीछे से लपेट देना है अपने दूसरे धागे के साथ और ये उल्टा बुना, ये धागा पीछे किया, ये उल्टा बुना और ये धागा पीछे किया, लाल धागा आगे किया और अब ये उल्टा बुना, ठीक है। ये धागा पीछे किया, ये आगे किया और फिर ये हमारा जो स्टिच है एक उल्टा और उसके साथ वाला उल्टा, ठीक है। तो, तो देखिए ये डिज़ाइन मुझे इतना ही बनाना है, ठीक है। अब मैं इस पूरी सिलाई को यहाँ तक उल्टा बनाऊंगी और यहाँ से जब मैं उल्टी सिलाई स्टार्ट करूंगी अपनी तो उसमें मैं अपना रेड धागा जो है वो ले जाऊंगी। तो मैं पहले इसे बनाती हूँ फिर आपको बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स अब पहुंच गई हूँ मैं इसकी उल्टी सिलाई पर और यहाँ पर हमने अब अपना रेड जो धागा है वो लगा लेना है, ठीक है। इसको ऐसे ही लगा लीजिए आप, ये देखिए ऐसे, और इसके जो साथ वाला धागा है ये वाला, ठीक है, इन दोनों को, इसको और इसको ऐसे दबाइए और ये इसके ऊपर से ऐसे, ठीक है। इसको थोड़ा खींच लीजिए आप ताकि ये धागा आपका बिल्कुल ठीक आए इस तरह से। अब देखिए हमने यहाँ पर क्या करना है, ये देखिए अब मुझे ये पूरी सिलाई जो है अपनी रेड धागे से कंप्लीट करनी है, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर कोई डिज़ाइन नहीं डालना है। आपका ये जो धागा है ये आप इसको तोड़ लीजिए और यहाँ पर अब डिज़ाइन नहीं पड़ेगा, ये पूरी सिलाई मेरी उल्टी उल्टी आएगी। तो देखिए मेरी ये सिलाई जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब आपने क्या करना है, और एक चीज़ इसमें मैं आपको बताना भूल गई, जो मेरे ये टोटल स्टिचेज हैं ये 108 स्टिचेज है, ठीक है। बढ़ाते बढ़ाते 108 स्टिचेज हो गए हैं। अब देखिए हमारा जो पीछे धागा ये बचा था, इसको आप थोड़ा सा, ये देखिए थोड़ा ज़्यादा रखिए इतना, और इसे काट लीजिए।
ठीक है, ये हमारे जो है वो सिलाई के काम आएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने क्या करना है, अब दोबारा से मैं रेड से ही यहाँ पर, अब मुझे इसके ऊपर रेड धागा ही लगाना है, तो मुझे जहाँ तक मेरा सेंटर है, ठीक है, वहाँ तक ये सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बुननी है। तो देखिए इस सिलाई को मैं उल्टे बनाते हुए यहाँ सेंटर तक आ गई हूँ। ये देखिए,
तो देखिए जो इस सेंटर का स्टिच है इसे मैं अपने जिस साइड से बुन रही हूँ उस साइड रखूँगी, ठीक है फ्रेंड्स। और जब मैंने दूसरी साइड को अपना बनाना है तो मैं क्या करूँगी कि उस साइड एक स्टिच और बढ़ा दूँगी ताकि दोनों तरफ ये बराबर बराबर घर आ जाएं। अगर मैं बीच में माइनस करूँगी एक स्टिच तो ये एक साइड ज़्यादा हो जाएंगे, एक साइड कम हो जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। दोनों तरफ बराबर करने के लिए हमें एक साइड जो है वो स्टिच इसमें बढ़ाना पड़ेगा। तो देखिए अब इसके बाद हमें जो है उधर को नहीं बुनना है, यहीं से हमें वापस हो जाना है, ठीक है फ्रेंड्स। वापस होने के बाद मुझे अब यहाँ से उल्टा उल्टा बुनना है और ये जो सिलाई है मेरी उल्टी उल्टी जो है ये सोलह सिलाइयाँ बननी चाहिए। मतलब हमारी साइड, जो हमारी सीधी साइड है वहाँ से आठ सिलाइयाँ जो है ये उल्टी उल्टी आनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो आठ उल्टी साइड से और आठ सीधी साइड से होके ये पूरी सोलह सिलाइयाँ बनती हैं।
तो देखिए मेरी सिलाइयाँ ये कंप्लीट हो गई है। अब मैं इसको गिनती हूँ आपके लिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये जो सिलाई पर है वो आठ। तो आठ सिलाइयाँ मेरी इस तरह से कंप्लीट होंगी, ठीक है। तो अब देखिए ये सिलाई मेरी कंप्लीट होने के बाद मैं आती हूँ अपनी उल्टी सिलाई पर। अब यहाँ पर मैंने ये देखिए यहाँ पर मैंने पांच घर जो है वो अपने घटाने हैं। तो कैसे घटाने हैं, ये दो, ये देखिए ये दो का एक, ये वापस सिलाई में अपना स्टिच डाला, फिर दो का एक, ये मेरे दो स्टिच घट गए। उसके बाद ये वापस, फिर दोनों को साथ बुना, ये तीन, फिर वापस चार, फिर वापस पाँच, पांच स्टिच जो है देखिए मैंने घटा दिए हैं दिए हैं। अब यहाँ से दोबारा मैं इसको उल्टा बुनूंगी और इसके बाद मैं अपनी चार सिलाइयाँ इसमें और निकालूंगी, ठीक है। चार सिलाई का मतलब हो गया आठ सिलाइयाँ। देखिए यहाँ से ये आठ और चार सिलाइयाँ मैंने इसके बाद इस पे और निकालनी है।
तो देखिए फ्रेंड, चार सिलाइयाँ मैंने इसके ऊपर और बना ली है। तो ये टोटल जो है मेरी बारह सिलाइयाँ हो गई हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह, ठीक है। और मैं इसकी अब सीधी साइड पे आ गई हूँ। अब यहाँ से देखिए मैं इसको घटाऊंगी, इस वाले को ऐसे सीधा कर लीजिए और ये ऐसे दो का एक, फिर वापस फिर दो का एक, ठीक है। इस तरह से मैं अपनी पूरी सिलाई जो है वो घटा लूंगी। ये इसको घटाते हुए मैं यहाँ लास्ट तक पहुंच गई हूँ ऐसे, ठीक है। अब लास्ट में हमने ये जो अपना स्टिच है ये बंद कर लेना है और थोड़ा सा धागा जो है ये देखिए इतना एक यहाँ पर रखना है ताकि इससे मेरी सिलाई हो जाए, ठीक है। इसको इस तरह से इसके अंदर को डाला इस तरह से, ये मेरी एक साइड बन के देखिए तैयार हो गई है। अब मुझे इसकी दूसरी साइड शुरू करनी है। तो दूसरी साइड शुरू करने के लिए ये भी हमने उल्टा ही शुरू करना है। तो पहला जो स्टिच है वो मेरा सीधा आएगा और मैंने आपको बताया था यहाँ पर एक धागा जो है, एक स्टिच जो है मुझे बढ़ाना है। तो कैसे बढ़ाऊंगी मैं, ये वाला उठाऊंगी। ये देखिए ये दो थे, ये देखिए ये जो सेंटर का है ये उठाना है मुझे ऐसे, ठीक है। इसे इसमें लिया और पहला स्टिच जो है वो सीधा ऐसे, ठीक है। पीछे धागा खींच दिया और ये बाकी उल्टे। तो जैसे मैंने ये वाली साइड बनाई है, जैसे मैंने ये वाली साइड बनाई है वैसे ही मुझे ये वाली साइड भी अपनी कंप्लीट करनी है, ठीक है। तो मैं उसके बाद आपको इसको सिलना बताऊंगी कि ये मैंने सिला कैसे है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बनकर इस तरह से तैयार हो गई है, ठीक है। अब मैं आपको सिलना बताती हूँ कि ये जो है मैं सिलूंगी कैसे। ये देखिए इन दोनों को हमने ऐसे जोड़ना है, ठीक है। यहाँ देखिए हमारे पास ये धागा है, यहाँ से इसको ऐसे ये जोड़ा और सबसे पहले हमारा धागा देखिए यहाँ पर है, तो आप इसको पहले ऊपर से ही सिल लीजिए। ये देखिए ऐसे, एक घर हमने यहाँ से लेना है और दूसरा दूसरी साइड से ऐसे।
देखिए हमारा ये यहाँ से सिल गया। अब हमारा जो धागा है इसके अंदर से हमने इसको, ये देखिए ऐसे ले जाइए इसे। देखिए फ्रेंड्स, अब इसे ऐसे, ये देखिए ऐसे, ठीक है। तो इन दोनों को भी अब हमने ऐसे ही सिलना है। ये देखिए एक स्टिच यहाँ से लिया और एक नीचे से। ये सिलना बहुत आसान है। ये देखिए ऐसे, एक इधर से और दूसरा इधर से। ये देखिए एक ये वाला स्टिच और एक इससे अगला स्टिच ऐसे। यहाँ तक। ये देखिए हमारा यहाँ तक सिल गया ये। ये देखिए यहाँ पर अब, अब हमने एक नॉट लगा देनी है अपने इस तरह से, ठीक है। अब ये दूसरी साइड इसे भी फोल्ड कर लीजिए ऐसे, और इस वाले को जो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इसके बराबर ऐसे खींच लीजिए ताकि ये हमारा बराबर आ जाए, ठीक है। ठीक है, ये दोनों बराबर आ गए। और यहाँ पर भी एक नॉट लगा दीजिए ऐसे। अब इसको हमने ये देखिए ऐसे सिल लेना है और यहाँ पर लास्ट में एक नॉट लगा दीजिए ऐसे, ताकि ये हमारा टाइट हो जाए। और इस धागे को वापस अब ये देखिए धागे हमने इसमें ही डालने हैं ये, और फिर बाद में इसको काट लेना है, ठीक है। ये देखिए ऐसे, इससे क्या होता है हमारी सफाई बहुत अच्छी आ जाती है। और इसे यहाँ देखिए ये वाला जो है इसको सीजर से काट लीजिए। ये देखिए ये हमारा एक अंगूठा बन गया और एक पंजा। अब हमने इसे देखिए यहाँ से, जैसे हमने यहाँ से सिला है सेम ऐसे ही हम इन दोनों को पकड़ेंगे ऐसे और यहाँ से सिलेंगे। देखिए ये वाला सिलेंगे और ये वाला अपने क्रीम धागे से जो हमने यहाँ छोड़ा था इसको सिलेंगे और उसके बाद इसे यहाँ से, ठीक है। तो आज की वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।